नमस्कार, जो विद्यार्थी इस वीडियो को देख रहे हैं हंड्रेड परसेंट उनका वन दरोगा की कट ऑफ क्लियर हो गई है और वो वन दरोगा में चयनित हो गए हैं। तो पेट की कट ऑफ को क्लियर करना ही उनके लिए पहला पड़ाव, बड़ा सा जो पड़ाव था, जो उनके मन में बेचैनी चल रही थी, वो सब आप क्लियर हो गई होगी। हालांकि वन दरोगा की जो शॉर्ट लिस्टिंग है वो हमने आपको पहले बता दी थी, अब उस पर बात नहीं करेंगे और सारी बातें आपकी परफेक्ट साबित हुई हैं। ठीक है, हमने आपको बताया था कि जो जिसके छिहत्तर नंबर से ज़्यादा होंगे वही सिर्फ वन दरोगा का बैच लेगा। जितनी बार भी आपने कस्टमर केयर पे फ़ोन किया होगा सबने यही बताया होगा कि छिहत्तर नंबर छिहत्तर नंबर। मैंने कट ऑफ के चार वीडियो डाले और चारों वीडियो में एक वीडियो में मैंने आपको बताया था कि र्यूमर्स फैल रहा है कि सत्तासी परसेंटाइल वालों को एडजस्ट कर लिया जाएगा, यानी कि चौंसठ से चौंसठ चौंसठ नंबर जिसके हैं उसको भी बुलाया जाएगा, लेकिन ऐसा होगा नहीं। वो मैंने वीडियो बनाया था, आपने देखा होगा कि ऐसा होगा नहीं। मेरे हिसाब से छिहत्तर नंबर हमेशा ही माने रखेंगे कि छिहत्तर प्लस नंबर आपके होंगे तो आप कोर्स लीजिएगा। तो मैंने आपको कोई भी गुमराह नहीं किया, मैंने आपको कभी भी नहीं कहा, ना मैंने आपको बरगलाया कि कट ऑफ कम होगी ले लो ले लो ले लो, कभी नहीं। ऐसा हमारा संस्थान नहीं करता, मैं तो बिल्कुल ऐसा नहीं करता हूँ। फिर इसके बाद अभी जैसे कट ऑफ जारी हुई है, कट ऑफ जारी होने के बाद मेरा कस्टमर केयर वाला पूरा पार्ट चला गया है। ठीक है, आप लगातार फ़ोन करते चले जा रहे हैं क्योंकि आपको मैंने बता दिया था कि जिस दिन कट ऑफ आएगा उस दिन जो बैच की फीस है वो आपकी नौ सौ निन्यानवे रुपये कर दी जाएगी। तो मैंने व्हाट्सअप देखना शुरू किया और मैंने अभी बच्चों से बातचीत करना शुरू किया तो उन्होंने कहा सर आप सुभाष सर बोल रहे हैं? हमने कहा नहीं, करा नहीं सर आप सब सुभाष सर बोल रहे हैं। हमने कहा ठीक है अच्छा बताओ क्या बात है। कहा सर वो हमें बैच लेना है, बैच लेना सर अभी एक हज़ार रुपये मत कीजिएगा, चार सौ निन्यानवे रुपये रखिएगा, है ना सर, हम कल ले लेंगे, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। और अभी कुछ देर के लिए आप देखेंगे तो एप्लीकेशन पर आपका पेमेंट भी नहीं हो पा रहा होगा, है ना, क्योंकि एक साथ सारे लोग पेमेंट कर रहे हैं, एक साथ सारे लोग पेमेंट कर रहे हैं कि कहीं पैसा बढ़ा ना दे। तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि परेशान मत होइए, दस तारीख तक हम लोग इस बैच की फीस नहीं बढ़ा रहे हैं। यही आपकी होली है, यही आपकी दिवाली है, यही मान के चलिए। तो दस तारीख तक हम आपकी फीस नहीं बढ़ा रहे हैं, ज़्यादा सर्वर पर लोड मत डालिए, है ना, धीमे धीमे पेमेंट कर दीजिएगा, धीमे धीमे ले लीजिएगा। अच्छा, अब हाँ, शायद दो तीन बच्चे ऐसे हों, जैसे नहीं कुछ लोग ओवर कॉन्फिडेंस में होते हैं कि मेरे भैया ने बताया था कि ले लो पढ़ो, कोई बात नहीं, तुम्हारे सत्तर नंबर हैं, पढ़ो यार हो जाएगा, है ना। और जो ओवर कॉन्फिडेंस वाले बच्चे थे जिनको मेरी बात समझ में नहीं आई थी, उन्होंने तीन चार लोगों ने भी शायद कोर्स ले लिया है, ठीक है ना। तो यदि उन्होंने कोर्स ले लिया और उन्होंने पूरी इन्वायरमेंट पढ़ ली है, इकोलॉजी पढ़ ली है, और उन्होंने सब कुछ अगर पढ़ लिया है पर्यावरण, तो क्या वो तुम्हें हजम नहीं हो रहा है? हजम हो रहा होगा ना।
हजम हो गया होगा। पढ़ो, कोई और पेपर में काम आएगा ना बेटा, यूपीपीएससी में काम आएगा, कोई अन्य परीक्षाएं होंगी उसमें काम आएगा, क्यों इतना परेशान हो? या फिर अगर तुम्हें फिर भी अगर कोई दिक्कत है तो एक काम करो, अगर तुम्हारा सिलेक्शन नहीं हुआ है, है ना, और तुम परेशान हो गए हो, तो एक काम करो कि यहाँ पर फ़ोन करके या व्हाट्सअप जो नंबर चल रहा है नाइन सिक्स नाइन सिक्स वाला जो व्हाट्सअप है, सेवन नाइन वाला जो व्हाट्सअप है, उस पर ये बता दो सर मेरी आईडी, मेरा आईडी ये है और मैं अपनी आईडी में मेरा सिलेक्शन हुआ नहीं है। देखो कोई नहीं कहेगा ऐसा, मैं कह रहा हूँ आपसे। हाँ, तीन चार बच्चे ऐसे अगर होंगे जिन्होंने ओवर कॉन्फिडेंस में ऐसा किया होगा, ठीक है ना, कि उन्होंने ज़बरदस्ती ले लिया होगा, किसी ने कहा होगा तो ले लिया होगा उन्होंने, तो उनसे बताना ये चाहूँगा और कोई संस्थान ऐसा नहीं करेगा, आप परेशान मत हो, हम इतना भूखे नहीं हैं। अगर हम इतना भूखे होते तो हमारे कोर्स बहुत महंगे महंगे आते और हम किसी दूसरे संस्थान में, बड़े बड़े संस्थान में ऑफर आता पढ़ाने के लिए, हम उधर पढ़ा रहे होते, ठीक है। तो आप क्या करो कि जिसका van daroga में सिलेक्शन हो गया है तो अपनी आईडी और पासवर्ड क्या करो उस बच्चे को दे दो जिसका van daroga में सिलेक्शन हो गया है, कि भैया ये SSG GURUKUL का है, van daroga का क्लास लिया था, हमारा नहीं हुआ, मेरा आईडी पासवर्ड आप ले लीजिए। अगर वो आपको पैसे वैसा दे तो आप दो तीन सौ जो पाँच सौ को तुम्हें लिया ही होगा, दो तीन सौ रुपये जो दे ले लीजिए, है ना। लेकिन फिर दो फोन में चलाएंगे तो फिर वो ब्लॉक हो जाएगी, अपना आईडी पासवर्ड देकर भूल जाइए। और नहीं तो अगर आपको पढ़ना है तो पूरा एनवायरमेंट इकोलॉजी पढ़ाया गया, पढ़िए, एंजॉय कीजिए, ठीक है। ये समाधान हमने आपको बता दिया। तो ये दो बातें हमने आपको बताई हैं। van daroga का Practice Set अभी मार्केट में बुक आ रही हैं, है ना, जैसे यूथ की बुक आ चुकी है, एक ज्ञान मुद्रा है उसकी आ चुकी है, और भी अभी कट ऑफ के बाद अभी और भी किताबें आएंगी। तो आप परेशान मत होइए, आपको कुछ लेने की जरूरत नहीं है, आपको मार्केट से कोई किताब नहीं लेनी है, कोई Practice Set नहीं लेना है, वो सब कुछ हम लोग सभी किताबों को मिला जुला कर, अपना कंटेंट मिला जुला कर सारी चीजें आपको देंगे उसी बैच में। आपको Practice Set भी मिलेगा, आपको मॉक टेस्ट भी मिलेगा, ऑनलाइन वाला मॉक टेस्ट है वो भी मिलेगा, है ना, यूट्यूब पे जो प्रैक्टिस कराई जाती है वो भी आपको पीडीएफ रूप में मिलेगी, और जो आपको पढ़ाया गया थ्योरी बेसिस पे वो भी आपको मिलेगा। आपने बैच ले लिया, अब आपको कुछ नहीं करना है, है ना। लेकिन अब ये नहीं कहने लगना अरे यार ये जो Practice Set है ना ये लगता है कि उस किताब का है। अरे भाई मेरे, हर टीचर किताब से ही पढ़ाता है, कोई ना कोई क्वेश्चन कोई ना कोई किताब में रहता ही रहता है। अब किसी एक बच्चे ने कमेंट किया था आ, ये तो लक्ष्मीकांत को उठा के पूरा छपाए दे रहे हैं। भाई मेरे, जब सब कोई यही बताता है कि लक्ष्मीकांत से पॉलिटी पढ़नी है, तो मैं वही अगर पढ़ा रहा हूं आपको, तो हम किताब से ना पढ़ाए क्या अपने मन से पढ़ाएं क्या? ये ऐसी बेवकूफ़ी वाली बात तो थोड़ा सा बचे, है ना। जो आपको इन्वायरमेंट इकोलॉजी में पढ़ाई गई है वो शंकर आईएएस से पढ़ाई गई है, है ना। जो यूपीएससी किताब आती है शंकर आईएएस की आती है, दृष्टि की एक पर्यावरण पारिस्थितिकी की है उसकी किताब है, है ना। परीक्षा वाले की जो इन्वायरमेंट इकोलॉजी है वो हो गई, है ना। तो तीन चार किताबों को मिलाकर उसके नोट्स तैयार करके आपको समझाया जाता है और आपको बताया जाता है, आपको उसके नोट्स दिए जाते हैं। अब आप कहने लगे सर ये टॉपिक तो उस किताब में पूरा पूरा था, वही आपने छाप दिया है। तो जिसमें जो सबसे बेहतर होगा जिस बुक में, जिस कहीं पर भी विकीपीडिया पे, इंटरनेट पे जो सबसे बेहतर होगा वो टॉपिक, वो टॉपिक आपको दिया जाएगा, फिल्टर करके समझाया जाएगा, पढ़ाया जाएगा, फिल्टर करके दिया जाएगा। लेकिन अगर तुम उसे नुक्स निकालोगे तो मैं बता रहा हूं सिलेक्शन कभी नहीं होगा। तो एक काम करो कि तुम ही अपनी किताब लिख लो अपने मन से, अपने मन से तुम्हें इतना आता है तो। तो जो सबसे बेस्ट कंटेंट होगा, जो सबसे बेस्ट पार्ट होगा किसी भी किताब का, किसी भी लेक्चर का, कि विकीपीडिया का, इंटरनेट का, जो सबसे बेस्ट पार्ट होगा वो आपको प्रदान किया जाएगा। नुक्स निकालना है तो फिर तो तुम अपने पैदा होने पे भी नुक्स निकाल सकते हो। कुछ लोग तो यही कहते हैं पता नहीं हम कहाँ पैदा हो गए, गरीबों के घर में, मेरे मम्मी पापा गरीब निकले, मेरे मम्मी पापा ये हैं वो हैं, हमें अच्छा पैसा वाला घर मौजूद हो जाता। बोलने तो कुछ भी बोलते हैं, उससे घंटा नहीं फर्क पड़ता है। तो कहना यह है कि आप परेशान मत होइए, 10 तारीख तक आपका चार सौ निन्यानवे रुपए का ही van daroga वाला बैच रहेगा। 10 तारीख के बाद मैं बढ़ा दूंगा, होली ऑफर एंजॉय कीजिए। और अभी फ़ोन मत कीजिए, अभी कस्टमर केयर चला गया है, कल फ़ोन कीजिएगा, कोई भी समस्या हो तो कल फ़ोन कीजिएगा। आप फ़ोन क्या करना है, आप बैच लेना है तो ले लीजिए, है ना, परेशान मत होइए, बैच ले लीजिए। अगर आपका पेमेंट कट जाता है लेकिन माई कोर्स में अगर नहीं आता तो परेशान नहीं होना, वो अपने आप आठ दस मिनट के बाद फिर से एक्टिवेट हो जाता है, वो सर्वर फिर से एक्टिवेट कर देता है, तो टेंशन नहीं लेना है। अब आते हैं हम लोग, परीक्षा तिथि क्या है, van daroga की संभावित परीक्षा तिथि क्या है। ये पेट 2021 के थ्रू जितनी भी परीक्षाएं हुई हैं, पेट 2021 के थ्रू जितनी भी परीक्षाएं होने वाली हैं उनके बारे में समझ लीजिए कि सबसे पहले पुरानी परीक्षाओं का ही समापन किया जाना है। मैं आपको बार बार कह रहा हूं, पेट 2021 की सभी परीक्षाओं का समापन हो जाने के बाद ग्राम विकास अधिकारी को बिल्कुल अधर में लटका दिया है, वो बिल्कुल निश्चित न्यूज नहीं दे पा रहे हैं। हमसे अप्रैल मई कह दिया है, फिर कभी बात हुई तो करें सर अभी उस पर कंफर्मेशन नहीं है, मई जून हो गया है, है ना। तो ग्राम विकास अधिकारी पर अभी लास्ट डेट हमको मई जून ही प्रस्तावित मिली है। बाकी पेट 2021 की सबसे पहले भरी जा रही है। आप देख पा रहे हैं पुरानी वैकेंसी का फटाफट से रिजल्ट, फटाफट से अलॉटमेंट किया जा रहा है, सारे अलॉटमेंट भी किए जा रहे हैं, सारे विभागों को लिस्ट भी भेजी चली जा रही है। आयोग पुरानी वैकेंसी को सबसे पहले रफा दफा कर रहा है। van daroga की परीक्षा को अप्रैल लास्ट और मई के सेकेंड वीक, यानी मान चलिए कि 15 मई के पहले पहले van daroga की परीक्षा कराने की बात हुई है। अब इस बात में कितनी सच्चाई है वो तो बाद में ही पता चलेगा, और जो भी फटाफट से अपडेट आते रहेंगे वो मैं आपको देता रहूंगा। तो ज्यादा समय तो आपके पास नहीं है, लगभग 40 से 45 दिन का समय है आपके पास। इस 45 दिन में मैं कहता हूं इतना बड़ा टॉपिक नहीं है, 26 टॉपिक है, छोटे छोटे टॉपिक है, बहुत ज्यादा नहीं है। आप चाहें तो 15 दिन में भी, 15 दिन में रट सकते हैं पूरा टॉपिक, रट सकते हैं बच्चों 15 दिन में। तो अभी जो बताया गया वो कि 15 मई से पहले पहले हम परीक्षा कराने की बात हुई है यहाँ पे, कि 15 मई से पहले पहले van daroga की परीक्षा को निपटा के खत्म कर दिया जाएगा और जून जुलाई के आसपास उनको, जून जुलाई मई के आसपास खराब कर दिया जाएगा और जून जुलाई के आसपास उनको, है ना, डीवीवी करा के हटा दिया जाएगा। ऐसा बात हुई है और ये बात अभी नहीं पहले से हो रही है।
बीच में 12 मार्च की परीक्षा की बात हुई थी, अगर कट ऑफ ये पहले जारी हो जाता जब उस समय बात हो रही थी, लेकिन एनआईसी में फंस गया जाके, इसलिए हो नहीं पाया। यदि 12 मार्च को परीक्षा हो जाती तो आपका मई तक तो अलॉटमेंट अलॉटमेंट हो जाता, इसलिए अब ये अप्रैल मई तक जाएगी, 15 मई से पहले पहले, लेकिन इसका सारा काम खत्म हो जाएगा और जून जुलाई में आपको अलॉटमेंट मिल जाएगा। अब जितनी भी बात मैंने आपको बताई है, कितनी सच है कितनी नहीं है, जैसे आप हैं वैसे हम हैं, बस यही है कि मुझे बताई है, मैंने अपने मन से सोची नहीं है। अब उसकी बात में कितनी सच्चाई है तो वो <laughs> अलग बात है, वो आप देख ही चुके हैं बार बार। मैंने आपको कितनी कट ऑफ बताई, कितने अपडेट बताए, हमेशा सही हुए हैं। तेरह साल से मैं इसी फील्ड में हूँ और बहुत सारे मेरे दोस्त, कलीग्स, विद्यार्थी जो मेरे जान देने के लिए भी तैयार हैं, जिनका सिलेक्शन का श्रेय वो सिर्फ हम ही को देते हैं, है ना, वो हर विभाग में आपको देखने को मिल जाते हैं। तो थैंक यू वेरी मच, बस इतनी सी बात करनी थी। Thank you.